So hello everyone this is Ankit welcome back to my channel. महीने का लास्ट दिन है आपका इकतीस जनवरी 2022 आज ये वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ। तो सीएसबी जो कि आपका इंडियन एयरफोर्स का एग्जाम कंडक्ट कराती है। सो, काफ़ी टाइम से आपका जो इनरोलमेंट है वो डिले चल रहा है और आपका जो स्टार बैच का एग्ज़ाम हुआ था उसका रिजल्ट भी डिले है और नई वैकेंसी के बारे में तो कोई अपडेट ही नहीं कि नई वैकेंसी कब आएगी। जब पुराने बैचेस ही कंप्लीट नहीं हुए, आपके इनरोलमेंट नहीं आई, रिजल्ट नहीं आया, तो फिर नई वैकेंसी कैसे आ जाएगी, है ना। तो इंडियन एयरफोर्स सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि जो आपका इंटेक है कौन सा है। इंटेक दो दो हज़ार इक्कीस, इस इंटेक का इनरोलमेंट नहीं आया हुआ है। इसके अलावा स्टार बैच एक दो हज़ार इक्कीस, इसका आपका जो इन्होंने एग्ज़ाम कराया था इसका रिज़ल्ट भी नहीं आया अभी तक। अब जब पुराने बैचेस ही नहीं कंप्लीट है तो नई वैकेंसी के बारे में कैसे कुछ पता चलेगा। तो कुछ लोग पूछते हैं कि नई वैकेंसी कब आएगी। तो मेरे भाई सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि जो पुराने बैचेस हैं यही अभी तक कंप्लीट नहीं हुए हैं, तो नई वैकेंसी आने का कोई चांस ही नहीं जब तक ये पुराने बैचेस कंप्लीट नहीं होंगे। सो सी एस बी वालों ने सोचा कि चलो कुछ अपडेट कर देते हैं आपको। सो सबसे पहले तो आप ये देख लो कि अपडेट कब का, ये अपडेट आज का, आप ये मत सोचिएगा ये पुराना अपडेट है और मैं वीडियो बना रहा हूँ ज़बरदस्ती का। इकतीस जनवरी आज का ये अपडेट है और इकतीस दिसंबर को भी यही अपडेट था, आई थिंक इकतीस नवंबर को भी यही अपडेट रहा होगा। और मैंने दोनों टाइम वीडियोस नहीं बनाई थी क्योंकि क्या वीडियो बनाऊँ, सभी आप सभी लोग समझदार हो। इन्होंने इन्होंने इसमें बोला कि एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस की वजह से जो आपका इनरोलमेंट है, जो स्टार बैच का एग्ज़ाम है, वो आपका स्टार बैच का जो रिजल्ट है वो आपका डिले है। कैंडिडेट्स को एडवाइस किया जाता है कि वो रेगुलर अपनी ईमेल को चेक करता रहे और सीएसबी के वेब पोर्टल को चेक करता रहे लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो हर बार आप इनके सीएसबी वेब पोर्टल चेक करते हो, ईमेल चेक करते हो, लेटेस्ट जो अपडेट होती है वो यही होती है कि एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस की वजह से हम आपका एनरोलमेंट और जो रिजल्ट है वो डिले कर रखे हैं। अब देखिए इनको करना क्या है कि ये देख लीजिए, ये अपडेट आज ही का इकतीस जनवरी एकदम लेटेस्ट अपडेट है आपका। पुराना अपडेट भी यही था, तो इन्होंने सिर्फ और सिर्फ यही किया है, कॉपी पेस्ट कर दिया है और यहाँ पे जो डेट है वो बदल दी है। इसके अलावा इन्होंने कुछ भी नहीं सोचा बच्चा के बारे में। इतने सारे ऑनलाइन प्रोटेस्ट हो रहे हैं, इतनी सारी वीडियोज़ बन रही है, बच्चा परेशान है, मेल पे मेल कर रहा है, कॉल पे कॉल कर रहा है, लेकिन तो घंटा फ़र्क नहीं पड़ता कि आप बच्चा को ये बता दो कि आपका जो इनरोलमेंट है कब होगा, रिजल्ट है वो कब आएगा, वैकेंसी कब आएगी, एज रिलैक्सेशन मिलेगा या नहीं मिलेगा। इनको किसी भी चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बच्चा कितना सफ़र करता है वो सफ़र करता रहे, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो देखिए फ़र्क तो इनको पड़ेगा, आ, किसी ना किसी तरीके से कुछ ना कुछ ऐसा किया जाएगा कि फिर इनको फ़र्क पड़ेगा, इनको जवाब देना ही पड़ेगा, क्योंकि ये हमारा हक है, है ना। हक के लिए हम आवाज़ उठाएंगे और इनको जवाब देना ही पड़ेगा। कब तक ऐसी चीज़ों को ये टालते रहेंगे। समय देखिए भाई, समय कितना हो गया और ये चीज़ों को कुछ भी क्लियर नहीं कर रहे। हर महीने की लास्ट डेट को आप ये अपडेट कर रहे हो कि प्रशासनिक कारणों की वजह से हम आपका रिजल्ट है, इनरोलमेंट है रोके हुए हैं, ये तो कोई बात नहीं हुई। आपको क्लियर चीज़ें बतानी होगी। एक इम्पोर्ट सिंपल सी बात है, एक नोटिस जारी करिए आप जिसमें बताइए कि इनरोलमेंट आपका कब आएगा, रिजल्ट आपका कब आएगा। इसके अलावा एक नोटिस और जारी करिए जिसमें आप नई वैकेंसी के बारे में बताइए कि आपकी नई वैकेंसी कब तक आएगी। आप एक दो महीने का अंतर में ले लीजिए कि दो महीने में इस दो इन दो महीनों के अंतर अंतर में आपकी दो महीने के अंदर आपकी जो वैकेंसी है वो आ जाएगी। एज रिलैक्सेशन आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा, सारी चीज़ें क्लियर कर दीजिए। बच्चे का जो माइंडसेट है वो क्लियर हो जाए, उसको पता चले कि हाँ अब आगे क्या करना है, कैसी चीज़ें करनी है, सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। लेकिन इनको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। देखिए ये तो था ऑफिशियल अपडेट जो मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको कुछ और अपडेट बताता हूँ। अब जितने भी डिफेंस के यूट्यूबर्स हैं या फिर जो ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन आपके इंस्टीट्यूशन चला रहे हैं, वो सारे एक साथ हो चुके हैं। सभी मतलब सभी एक साथ हो चुके हैं। जितने भी आपके ऑनलाइन आपके बैचेस चलाते हैं, जितने भी ऑफलाइन आपके बैचेस चलाते हैं, सभी लोग एक साथ आ चुके हैं। और एक साथ आने के बाद आज मीटिंग है और मीटिंग में कुछ ना कुछ निष्कर्ष निकलेगा। ऑलमोस्ट दो घंटे की मीटिंग होने वाली है। आप देखते हैं वो मीटिंग कितनी देर चलती है, एक घंटे, डेढ़ घंटे, दो घंटे। मैं भी उस ग्रुप में शामिल हूँ तो मुझे भी सारी चीज़ें ऑलमोस्ट पता चल जाएंगी कि क्या क्या चीज़ें हुई हैं। सो देखिए, आपकी जो मीटिंग है वो होगी और इसके बाद कुछ ना कुछ निष्कर्ष निकाला जाएगा और जो भी चीज़ें होंगी इसके बाद सीएसबी को फिर जवाब देना ही पड़ेगा। अभी आपने आरआरबी का देखा, आरआरबी ने क्या किया, एनटीपीसी का एग्ज़ाम लिया और जो रिज़ल्ट इन्होंने बोला था कि बीस गुना देंगे और इन्होंने दस से ग्यारह गुना रिज़ल्ट ही दिया है। और उसमें एक एक कैंडिडेट को पाँच पाँच पोस्ट के लिए, चार चार पोस्ट के लिए उनका जो रिज़ल्ट है वो जारी कर दिया गया और बोल दिया कि हमने बीस गुना रिज़ल्ट ले लिया है, दे दिया आपको, है ना। और एक चीज़ सबसे बड़ी अपडेट इन्होंने दे दी, जो आरआरबी ग्रुप डी का एग्ज़ाम होता है ना, चपरासी पोस्ट के लिए उन्होंने बोला कि प्री भी कराएंगे, मेंस भी कराएंगे, जबकि भारत के इतिहास में ऐसा नहीं हुआ कि ग्रुप डी की नौकरी के लिए दो दो एग्जाम्स आपको देने पड़े। और ये चीज़ ये बता कब रहे आप, ये देखो, इन्होंने दो हज़ार उन्नीस में फॉर्म भराया था और 2022 के एग्ज़ाम होने के बीस दिन पहले ये बता रहे कि ग्रुप डी के लिए सी बी टी टू भी होगा। आप समझ लो, इतनी गंदी हरकत आरआरबी कैसे कर सकती है। और उसका रिजल्ट भी आपने देखा क्या होगा कि फिर बिहार में क्या हुआ है ना, बाकी आप प्रयागराज में देख लीजिए क्या हुआ। और जो रिजल्ट है फाइनली उनको रद्द करना पड़ा। और आरआरबी ग्रुप डी का भी ये एग्ज़ाम दो नहीं ले सकते, प्री मेंस नहीं हो सकता, पॉसिबल ही नहीं है, आपको एक ही एग्ज़ाम लेना पड़ेगा चपरासी की नौकरी के लिए। तो चीज़ें आपने देखी। अब सेम चीज़ आपका एयरफोर्स के लिए भी होने वाला है, सीएसबी को जवाब देना ही पड़ेगा। अब देखिए आज मीटिंग होगी, जो चीज़ें निकल के आएंगी फिर मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। डिस्क्रिप्शन पे चेक करना, Telegram चैनल का लिंक मिलेगा, ज्वाइन कर लेना Telegram चैनल। वहाँ पे अगर कोई अपडेट जैसी जो चीज़ें होंगी तो मैं आपको बताऊँगा, या फिर जो आपके टीचर्स हैं, बड़े टीचर्स हैं, वो आपको इन्फॉर्म करेंगे। बाकी मैं भी आपको ज़रूर इन्फॉर्म कर दूँगा। Coast guard, air force, navy और एनडीए के लिए परीक्षा पे आपको ऑनलाइन टेस्ट मिल जाएंगी। सो आप इनको परचेज़ कर सकते हो। परचेज़ करते वक्त एक कोड का ऑप्शन आएगा, जब आप पेमेंट करोगे तो ये कोड आप डाल देना INDIANV50, आपको पचास परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। परीक्षा app की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी और ये जो कोड है ये भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा।